पिछले कुछ सालों में बॉलीवुड ने कई ऐसी हिंदी फिल्में बनाई है जो bengali culture और लोगों पर आधारित है। उनमें से ज्यादातर में makers ने कैरेक्टर्स के कपड़े पहनने के तरीके पर बहुत ध्यान दिया है। आइए बॉलीवुड फिल्मों के कुछ सबसे अच्छे कपड़े पहने बंगाली पात्रों पर एक नजर डालते हैं। परिणीता विधु विनोद चोपड़ा की प्रोडक्शन वाली फिल्म है और उनकी फिल्में तो जानी ही जाती है अपने एकदम बेहतरीन आउटफिट्स के लिए। विद्या बालन ने परिणीता में ललिता रॉय की भूमिका निभाई और क्या खूब निभाई। उनके इस कैरेक्टर को और भी स्पेशल बना दिया उनकी ड्रेसिंग स्टाइल ने। विंटेज स्टाइलिंग की झलक के साथ विद्या बालन के एथनिक लुक में साड़ी की नीवी ड्रेपिंग शैली दिखाई गई। दुपट्टे के साथ कढ़ाई वाली कुर्तियां, दो टोन वाली साड़ियां, इन सभी को विद्या ने बहुत खूबसूरती से कैरी किया। कपड़े के साथ साथ जिस तरह से उनके बाल बने हुए थे और जिस तरह के झुमके उन्होंने पहने थे, उन सब ने तो उनके बंगाली कैरेक्टर में चार चांद ही लगा दिया। विद्या की बंगाली की एक झलक वैसे भूल भुलैया में भी दिखी थी। जब भी कोई बंगालियों की तरह सजने संवरने की बात करता है तो उसके लिए ऐश्वर्या राय बच्चन का देवदास वाला किरदार आइडियल लुक होता है। उनके श्रृंगार ने बताया कि बंगाली राजबाड़ियों की महिलाएं किस प्रकार से खुद को सजाती थी। कई रिपोर्ट्स के मुताबिक पूरी फिल्म के लिए तकरीबन 600 से भी ज्यादा डिजाइनर साड़ियों को सिलेक्ट किया गया था। ऐश्वर्या की साड़ियों में लाल और गुलाबी रंग को हाईलाइट किया गया था। उनकी साड़ियों पर बड़ी ही सुंदर कढ़ाई थी। इसी के साथ साथ उनके गले के हार, कानों के झुमके और माथे की बड़ी बिंदी ने उनके बंगाली लुक को और भी ज्यादा निखार दिया। उनकी मांग में लगी सिंदूर की मोटी परत ने उनके लुक में चार चांद लगा दिया। ऐश्वर्या के बाल बनाने और जूड़ा सजाने का जो तरीका था, उसने भी उनके बंगाली किरदार को उभार कर दिखाया। पीकू दीपिका पादुकोण की ऐसी फिल्म है जो आज भी सभी को याद है। उसके पीछे का एक बहुत बड़ा कारण उनको जिस तरह प्रेजेंट किया गया वो है। दीपिका ने फिल्म में एक बंगाली महिला की भूमिका निभाई थी और जिस तरह की वेशभूषा फिल्म में उनकी थी वो सोने पर सुहागा साबित हुई। उनका जो फिल्म में पहनावा था वो रोजमर्रा के ऑफिस पहनावे और कैजुअल स्टाइल के साथ एकदम मेल खाता था, जिसमें काली बिंदी और स्टोल जैसी विशेष चीजें शामिल थी, जिनके साथ बंगाली महिलाएं अपने लुक को निखारने के लिए जानी जाती है। प्रसिद्ध कांथा फैब्रिक में सॉलिड रंग और कलर ब्लॉक कुर्तियां जो बंगाली महिलाओं को बहुत पसंद है, को फिल्म के लिए उनके स्टाइल स्टेटमेंट में अच्छी तरह से दर्शाया गया था। हैंडलूम साड़ियां और वाइड लेगेड प्लाजो ने उनके इस बोंग लुक को और भी ज्यादा निखार दिया।
barfi में जितना इम्पोर्टेंट किरदार प्रियंका का था, उतना ही इलियाना का भी था। उनकी दमदार एक्टिंग के अलावा जिस चीज ने दर्शकों का ध्यान आकर्षित किया वो था उनका बंगाली लुक। फिल्म में रेट्रो बंगाली लुक को दिखाया गया था उन पर। रेट्रो पोल्का डॉट साड़ियों से लेकर आरामदायक कॉटन ड्रेप्स तक उन्होंने साड़ी लुक को बड़ी ही सहजता से निभाया। लाल बिंदी, बहुत कम लेकिन सुंदर गहने और उनके झुमकों ने तो कहर ही ढा दिया। उनके जब मॉडर्न ड्रेसेस को भी दिखाया गया तो उसमें भी बंगाली टच झलका। चाहे उनके हेडबैंड हो या इयररिंग्स हो, सब में बंगाली टच था। लुटेरा में सोनाक्षी सिन्हा ने बंगाली जमींदार परिवार से ताल्लुक रखने वाली पाखी का किरदार निभाया था और फिल्म 1950 के आसपास की कहानी दिखा रही थी। तो मेकर्स के सामने बड़ी चुनौती थी कि उस समय के अनुसार और बंगाली परंपरा को ध्यान में रखते हुए कैसे सोनाक्षी को स्क्रीन पर प्रेजेंट किया जाए। लेकिन जिस तरह से सोनाक्षी को पाखी के किरदार में पेश किया गया वो काबिले तारीफ था। उनके कपड़ों में सोफिस्टिकेशन और क्लास झलक रही थी। उस समय बंगाली जमींदारों की बेटियां कैसी रहती थी उसका सबसे अच्छा उदाहरण था ये किरदार। चाहे वो शिफॉन की प्रिंट वाली साड़ियां हो या ब्लाउज लेस, चाहे उनकी पतली पतली चेन्स हो या लाल बिंदिया, सबने अपना काम बखूबी किया। उनकी आंखों की काजल ने तो उनके बंगाली लुक को और एनहांस कर दिया। बुलबुल में तृप्ति डीमरी ने तो दो तरह के किरदार निभाए। पहले तो एक मासूम लड़की की और फिर बाद में एक ऐसी महिला जो बदला लेने के लिए आतुर है और मासूमियत से रिवेंज तक का जो सफर था उनका, उसमें उनका बखूबी साथ दिया उनके कपड़ों ने और उनकी वेशभूषा ने। शुरुआत में उनके कपड़ों में पेस्टल शेड्स दिखाई देते हैं, फिर बाद में चमकदार बनारसी साड़ियां जो उनके कैरेक्टर के साथ बिल्कुल मैच खाता है। चाहे उनकी आंखों का काजल हो या होठों की लाली, सब कैरेक्टर के डिमांड के साथ फिट बैठ गए। रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में आलिया भट्ट ने जिस तरह बंगाली लड़की रानी चैटर्जी के किरदार को कैरी किया, उससे कोई भी चकमे में पड़ सकता है कि क्या सच में आलिया बंगाली ही तो नहीं। उस समय उनकी ओम्ब्र शिफॉन साड़ियाँ, बस्टियर ब्लाउज, चांदबाली और उनकी बिंदियों ने खूब सुर्खियां बटोरी। झुमकों के साथ उनकी अदाओं ने तो लोगों को दीवाना ही बना दिया। मॉडर्निटी के साथ क्लासिकल बंगाली टच ने उनके किरदार में चार चांद लगा दिए। रानी मुखर्जी तो है ही बंगाली बाला, वो जो भी पहन ले वही बंगाली फैशन ट्रेंड बन जाता है। रानी मुखर्जी ने मिसेस चैटर्जी वर्सेस नॉर्वे में एक सामान्य घर में रहने वाली मिडिल क्लास बंगाली महिला किस तरह के कपड़े पहनती है उसे दर्शाया। उनकी शंख चूड़ी और साड़ियों ने लोगों का ध्यान आकर्षित किया।
The namesake में तबू ने भी एक बंगाली हाउसवाइफ का किरदार निभाया था और उनके कपड़े भी उनके किरदार के साथ पूरा न्याय कर रहे थे। चाहे वो बाल बांधने का तरीका हो या साड़ी पहनने का तरीका, मांग की सिंदूर हो या गले की हार, एक बंगाली महिला की पूरी झलक थी उनमें। जब बात फिल्मों की बंगाली ब्यूटीज की करे और प्रियंका चोपड़ा का नाम ना आए, ऐसा हो सकता है क्या? गुंडे में प्रियंका की साड़ियों की तो तारीफ हुई ही, साथ में तारीफ हुई एक बंगाली महिला की तरह उनके ब्लाउज पहनने और बाल संवारने की। उनकी बिंदिया ने तो निंदिया ही चुरा ली थी उनके दीवानों की। तो कुछ ये एक्ट्रेसेस थी जिन्होंने फिल्मों में बंगाली फैशन को एक नया मुकाम दिया। इनमें से किसका फैशन लगा आपको सबसे अच्छा और किस एक्ट्रेस को देखना चाहते हैं आप बंगाली बाला के रूप में? कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और ऐसी ही चटपटी खबरों के लिए देखते रहिए Bollywood now.